फर्स्ट क्वेश्चन है, एक दो अंकों की संख्या अपने अंकों के योग की चार गुनी है, ठीक है। यदि संख्या में सत्ताईस जोड़े, जोड़ा जाए तो यह अपने अंकों के योग की सात गुना हो जाती है। यह दो अंकों की संख्या क्या है? देखिए अब ये क्वेश्चन ऑप्शन से करते हैं, ठीक है। मान लीजिए वह संख्या क्या है, चौबीस, ठीक है। तो इनके अंकों का योग क्या है, दो और चार छः। क्या चौबीस जो है वो छः का चार गुना है? बिल्कुल है। तो यहाँ, यहाँ से यहाँ तक की तो कंडीशन हो गई सेटिस्फाई, ठीक है। अब बात करते हैं, अगर मैं इसके अंदर सत्ताईस जोड़ूं, ठीक है, तो जो जोड़ आया था डिजिट का, डिजिट का जोड़ कितना आया है, छः, इसका सात गुना हो जाएगी, यानी संख्या कितनी गुनी हो जाएगी, सात। सात गुना कौन सी होती है, कितनी होती है, छः और सात की गुना करूँगा तो मेरे पास आएगा बयालीस, यानी चौबीस में अगर मैं सत्ताईस जोड़ूँ तो मेरे पास कितना आना चाहिए, बयालीस। तो क्या बयालीस आ रहा है? जी नहीं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा हो गया गलत। सेकंड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन में क्या है, बारह जोड़ उसका डिजिट का तीन आता है तो ये चार गुना हो गया, ठीक है। जैसे ही मैं इसमें सत्ताईस जोड़ूंगा तो ये सात गुना हो जाएगी, तीन की सात के गुना करूंगा इक्कीस, तो देखिए सत्ताईस जोड़ने पर इक्कीस आता है यानी बिल्कुल नहीं आता, क्योंकि सत्ताईस तो इक्कीस से बड़ा है, ठीक है। अड़तालीस देखता हूँ मैं, ठीक है। जो डिजिट है, ठीक है ना, अंक है, उनका जोड़ कितना है, बारह, ये बारह, बारह चौक अड़तालीस यानी चार गुना है, ठीक है। अब सत्ताईस जोड़ने पर क्या ये सात गुना हो जाएगी, बारह सात चौरासी, क्या इतना होता है, पंद्रह और सात सेवेंटी फाइव हो गया ये, ठीक है ना। तो ये भी ऑप्शन गलत है। अब आता है छत्तीस, छत्तीस डिजिट का जोड़ कितना है, तीन और छः नौ, ठीक है। अब अगर मैं सत्ताईस जोड़ूं तो ये संख्या जो आएगी वो नौ का सात गुना हो जाएगी, नौ का सात गुना कितना होता है, तिरसठ, यानी छत्तीस में सत्ताईस जोड़ने पर अगर तिरसठ आ रहा है तो कंडीशन सेटिस्फाई होती है। तो देखिए तिरसठ आ गया, तो इसका मतलब छत्तीस जो है वो सही आंसर है। इस टाइप के क्वेश्चन आप ऑप्शन से करें, ठीक है ना, और थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तो जल्दी मतलब टाइम की भी सेविंग होगी।